अभी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं यह है प्रतम कोर चरण S139 बूस्टर का नॉजल एंज सेग्मेंट इस प्रतम चरण के साथ यह शुरुवात होती है और यह मिडल सेग्मेंट को इसके उपर संयोजित किया जा रहा है ऐसे तीन मिडल सेग्मेंट इसके उपर संयो इसमें 139 टन का प्रणोदक होता है और यह एक नाइटर है जो इसे प्रजोलित करता है इस मिशन पर यह है PSLV C57 XL मिशन तो इसमें है 6 स्ट्रेपॉन बूस्टर्स हर एक में 12 टन के नॉदक भरे जाते हैं यह सब ठोस नॉदक पर अधारित है यह SITVC टैंक को उठाकर इसक मोटर्स लगे हुए है प्रिथिकन के लिए और यह है दितिय चरण जो की इतरल नॉदक पर अधार चरण है इसमें विकास ने लगा हुआ है खर खर उट लगा व्होंजाए नाहए लाघनेडर अपके ऑने जाराभ देख रहे हैं तो पूरे वहिकल को असंमेल किया मिलारे जाता है फिर myself, फिर कशे प्र मेंुझे है दूरी ट्रिए आडिद्या रडिद टैंड टील century Below the environment is controlled and the temperature is controlled, cleanliness is controlled At the vehicle assembly building, again there is a clean room provision to safely integrate to the rocket And then the heat shield halves are closed Now the vehicle is fully ready to be moved to the launch pad, which is about 900 metres away